बारदोस्तों हवे आपने पाठनू श्रवण करिये वलब्भाईना जीवनमा बारडोलीनी लडतनू भारतना स्वातंत्र संग्रामनी जेमज एक आगवू अने अनोखु महत्व छे वलब्भाईना समर्पी जीवननी सिद्धियोनू आएक शीर छोगू गणाई चे बारडोलीनी लडत पूर जोश्मा चालती हती तेमा कोई एक प्रसंगे कोईकना मोमा थी वलब्भाई पटेल माटे खेडूतोंना सरदार वो उदगार निकले गयो हतो जेमने जेमने आ उदगार सांभलेओ तेमने तेमने उपाडे लिधो हतो तेव स्वभाविक रिते खेडूतोंना सरदार तरीके उडखावा लागया हता बारडोलीनी समग्र लडतनो दोर वलब्भाईना हाथमा हतो आ लडत वेडा इकवार गांधी जी आवे हता गांधी जीने भाषण करवानी विननती करवामा आवी हती परन्तु तेमने ना पाडीने कईू हतूं के अहीना सरदार वलब्भाई छे इटले तेव एकलाज भाषण करी शके आम गांधी जी ए वलब्भाईने रित सरनू सरदार नो बिरुद आपिव हतूं पचीतो तेव मात्र खेडुतो ना सरदार न रहता समग्र देश ना लोख हैयामा सरदार नो मान भर्यो स्थान पाम्या हता वलब्भाईनो जन्म एमना मौसाड नडियाद मा तारिक 31 में ओक्टोबर 835 रोज थयो हतू तेमनो वतन हतू खेडा जिल्लानू करम सदगाम तेमना पिता जेवेर भाई एक सामन्य खेडुत हता तेव राणी लक्ष्मीबाईना लशकर मा अंग्रेत सरकार सामे इस वीजन 857 स्वतंत्रता संग्राम मा लड़या हता द्रडता औने देश भक्ती तेमनी नसे नसमा धबक्ती हती घंधी जिये कह्यू हतू खेटर मा परसेवो पाड़ता खेडुतोनू जीवन साचू जीवन छे आ खेडुत पुत्रे नानपण मा जीवनने जीनी नजर जोयू हतू गामडाना जीवननी ओचप अने अधूरपने अनुभवी हती आवाद पितानी जैम वल्लब भाईये बाड़पण मा आत्मसाथ करी हती गामनी शाडामा प्रात्मिक शिक्षण लई वल्लब भाईये नडियाद अने वडो द्रामा उच्च शिक्षण मेरद्यो हतू विद्यार्थी वैथीज तेमनामा निडरता नितागिरी के द्रड संकल्प बढ़ना बीज पड़ेला हता एक वार तेमने काखब लाई थाईली गामना वैद्राजे इलाज माटे लुखण न धगदगता सलिया वडे डाम देवानु विचार्यू त्यारे कुमणु बालक जोई खुद वैद्राज अवडव अनुभववा लागया हता आ समय वैद्राजना हाथ माथी गरम सलियो लई जातेज गाठ पर डाम दै दिधो हतो जोनारा सव दंग रही गया हता त्योंना विशिष्ट गुणोंने व्यक्त करता बालपणना अवा तो अनिक प्रसंगो छे वल्लब भाईये काईदाना अभ्यास माटे इंगलेंट जवा बचत करी पैसा भिगा करया हता परन्तु मोटा भाई विठल भाईने लंडन जवा दै ब्रात्रु भावनु उत्तम उदाहरन पुरुपाडी अननन्य प्रेम प्रगट करे हतो पच्छी थी तो वल्लब भाईये सखत परिश्रम अने बुद्धी चातूर्य थी एक सफ़ड वकिल तरीकेनी नामना मेडवी हती एक वकतनी वाद छे वल्लब भाई कोटनी कार्यवाही माँ व्यस्त हता क्या प्यून आवी ने एक तार आपी गयो है तार माची ने कोज प्रतिक्रिया वगर वल्लब भाईये खिसामा मुकी दीतो वल्ली तेव कोटनी कार्यवाही मा लागी गया कार्यवाही पूरी थया पची कोई ये पूच्यू मिश्टर पटेल शानो तार हतो वल्लब भाईये धिमेथी जनावियू मारा पतनीनू अवसान थयू छे आम लागणीने वश्ट थया वगर पोतानी फरजने अडगता थी अधाकरी हती आम तो दूर थी जुनार ने वल्लब भाईयनू व्यक्तित्व एकदम रुक्ष लागतू स्वभाव पण बहु कड़क छे एवी छाप पड़ती पण ए तेमनी बोली सच्चाई औने आखा बोला पणाना लिदे एम लागतू हतू खरेखर तो तेव नालियेर जेवा हता नालियेर उपरती कठण औने बर्चत लागे पण अंदर थी मीठू औने कूमण होई छे संभड़ावी देता वली तेमनी वाणी मा जोम जुष्तो अने सच्चाई नू रणको रहेलो हतो बारडोलीनी लड़त वखते एक पत्री का प्रगट करी हती अने एक जागरत नेता तरीके चेतावणी आपता तेमने लख्यू हतू लड़ाई लडवी होई तो लगनमा महलवानू न पोसाई काल सवारे उठीने तमारे उग्याती आत्मिया सुथी घरने ताला मारी खितरमा फर्ता रहूँ पडशे छावणी जेवी जिंदगी गालवी पडशे गरीब तवंगर बधा वर्ग अने बधीकों एक राग थई एक खोड़ी ये प्राण होई तेम वर्ते आपणा हाथे थी एक दमणी सरकार ने आपवी न थी ए निश्चैमा कायम रहे जो नहीं तो जिव्यू न जिव्यू थाई जशे अने तालू को कायम ना माटे बोजामा पडशे वल्लब भाई वीर हता एटलाज विनोधी हता महदेव भाईनी डाइरी मा विनोधना घणा प्रसंगों नोंधाया छे एक वार महदेव भाईये क्यांक एक शब्द वांचियो शब्द हतो रचनात मक गफलत एमने नवाई लागी रचनात मक गफलत ते वली केवी होई पन सरदार जेमनो नाम बिर्बलनी चठा थी बोली उठिया न समझया आजे तमें दाल बनावी हती तेवी दाजेली दाल वल्लब भाईये जेल यात्रा पन वीठी हती दांडी यात्राना पांच दिवस पहला साथ मार्चना रोज अंग्रेज सरकारे रास गाम माथी धर पकड करी हती तेमने अमदावादनी साबर मती सेंट्रल जेल मा राखवामा आवया हता ते वखते जेल मा सजा भुगवी रहेला आजादी जंगना आंदोलन कारियोए गगन भेदी नाराओ थी जेलनी दिवालोने गजवी मुकी हती सरदार नी आ प्रथम जेल यात्रा किटली कठीन हती तेनू वर्णन मादेव भाईनी डायरी मा मले छे धर पकडना त्रिजा दिवसे मादेव भाई अने आचारिय कुरुपलानी जी सरदार ने मणवा जेल मा गया हता ते वखते थैली प्रश्णोत तरीना थोड़ा अंशो जुईये तो तमने केवी रिते राखे छे? चोर लुटारानी जेम मने राखे छे तुवाने माटे शुँ? एक कालो कामलो छे एनी उपर आलोटिये छे खोराकनू केम छे? खोराकनू तो शुँ पूछू? बपोरे कैंक जाडा रुटलाने दाल सांजे रुटलाने शाक एम आपे छे घुडाने खपे तेउज होय छे अजादी काजे आपना देश नेतावे केवी अने किटली यातनाओ वेठी हती तैनी मात्र आ एक जलक छे साबर मती जेल मा जियां सर्दारने कैद राखवामा आव्या हता ते विभागने सर्दास फ्रूती विभाग तरिके उलखवामा आवे छे राजाओना ताज मुकाव्या धन्यवीर वल्लब सर्दार आपना एक कविये आम वल्लब भाईने वीरनु विशेशन आप वल्लब भाईने मलेला विशेशनों नु यादी लामवी थाए तेम छे तियो लुखंडी पुरुष तरिके जानीता छे आपनी राष्ट्र भाषाना कवी हरीवन श्राइ बच्चने सर्दार माटे अध्भूत कवितानी रचना करी छे हरेक पक्ष को पटेल तौलता हरेक भेद को पटेल खोलता दुराव या छिपाव से इसे गरज कठोर नग्न सत्य बोलता पटेल हिंद की निडर जबान है सर्दार जन समुदाईनी नाडना भारे पार्खूं हता लोक समुदाई पर तेमनी जवर दस्त पकड हती जेने लिदे संगठन अने संचालन मा तेमना बुद्धी चातूरियना दर्शन थता हता लोकोंने थता अन्याई अने दवन सामेनी लडत मा ते हो हम्मेशा अग्रेसर रहता हता दांडी कुछ दर्म्यान लोखंडी मनो बलवाला सरदार ना उदगारों जोईये तो हवे एक धर्मयुद्ध खेलवानू छे जे दुनियाए पहला क्यारै नहीं जोईयू होई बधा गुजरातियोंने टकोरा मारीने कहीं दव के मृत्यूनो भै होई ते जात्राय जता रहे पैसा होई ते पालवे तो देश पलायन थाई शर्मावू पड़े ते उ कोईज काम साचो गुजराती नहीं करे गुजराती प्रजा स्वतंत्रताना इतियासमा पहलू पानू लखी ने महायुद्धना मंडान करशे प्रभू सौनू कल्यान करे इश्वर सौने सहाय करे सर्दार एटले आपना देशनी त्री मूर्ती गांधी, सर्दार अने जवाहर लाल नहरू पैकीनी एक मूर्ती ए युगना आ त्रणे प्रखर देश भक्तो गांधी जी ए सत्यनेज आराध्यू सर्दारे, पावित्र अने नहरू ए सौन्दर्यनू महिमा गान कर्यू सर्दारना गुरू गांधी जी हता सर्दारना नैतिकता, द्रण मनोबल अने वहवारू पणाना अनेक उदाहरणो इतियासना सोनेरी पाने लखाईने पड़्या छे तेमा भारतना गुरू प्रधान तरिखे सर्दारनी भूमिक आने तो इतियास क्यारे भूली शक्षे नहीं भारतमा अनेक नाना मोटा देशी रजवाडाओ हता आ रजवाडाना घणा राजाओ पुतानी रिते स्वतंत्र रहवाना मनसुबा घडता हता ते राज्योना विल्लीनी करणनी कप्री अने महत्वनी जवाबदारी सर्दारना शीरे आवी हती आ कारिय फूबज मुश्केल हतूं छता पण तेमने कुनेह पूर्वक पार पाड़ियो हतूं जियां समझावर्थी काम चालेओं त्यां त्यां करेओं पन जियां कड़क हाथे काम लेवानों बनेओं त्यां कड़प पन दाखवियों भारतना आ तमाम राजियोंने लोक्षाही सरकारना मालखामा सामेल करी राजाशाहीने नाबुत करी हती आने राजाशाहीनों विकल्प पूरो पाड़ेओ हतो आम देशने अखंड ता बक्षीने तेओ अखंड भारतना शिल्पी कहवाया विनोबा लखे छे सर्दार स्पष्ट बोलता हता प्रहार करता ते डरता नहीं भलेको इने गमेते लागे वली वर्तो प्रहार जो पोताना उपर आवे तो ते थी जराई डग मकतान होता गांधी जीना अंगत सचीव महदेव भाई देशाई सर्दार माटे लखे छे खेडुतोनी भाषा मा बोलता सर्दार नी आखोमा अंगारा जेवी चमक देखाती अने विरोधियोंनों विनाश करी नाके तेवी आंधीनु सर्जन तेमनी वाणी मा थतु घांधी जीए सर्दार ना एक अत्यंत छुपा स्वरूपने छतु करता जनावियों हतु के सर्दार नी शुर्विर्ता जुवलंत देश दाज अने अननत धहर्याना गुणों थी तो हुँ अजान नहतो पन तेमने मने जे प्रेम्ती तरबोल करयो छे तेवा मात्रु प्रे मने सर्दारे दर्शन करावियों वल्लब भाई सादगी प्रिया हता सादु जीवन औने उच्च विचार तेमनो जीवन मंत्र हतो जे पुतानी पुत्री मनी बहिनने पन तेमने वार्सामा आपयो हतो उत्तर कालमा दिक्री मनी बहिने पितानी उलटची सेवा करी हती मनी बह अखंड भारत ना आशिल्पी नू तारिक 15 मी डिसेंबर उगणी सो पचास ना रोज अवसान थयूं। चरोतर ना एक नानकडा गाम्मा जन्मी ने छेक देशना नायव वडा प्रधान अने गुरू मंत्री तरीके सेवाओ आपनार सरदार ने लाख लाख वंदन।